हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे A M A education channel के ऊपर। आज की हमारे वीडियो के अंदर हम स्टार्ट करेंगे pricing strategies business economics unit four के मेरे नोट्स। ये हमारा लास्ट टॉपिक है। हमारी जो पिछली वीडियो थी उसके अंदर हमने ओलिगोपोली का टॉपिक कंप्लीट किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके चेक कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें फॉर न्यू अपडेट्स। तो आज की वीडियो के अंदर हम करते हैं pricing strategy. Price strategies refers to the producer's plans or art of distinctions of price fixations of price variance in a manner such that he stays successful achieve to the stipulated target of profit maximization और सेल्स मैक्सिमाइजेशन। प्राइसिंग स्ट्रेटजी का मतलब क्या होता है कि हम एक ऐसा प्राइस को फिक्स करें, एक ऐसे प्राइस को फिक्स करें जिससे हमें प्रॉफिट भी मैक्सिमाइजेशन हो जाए, सेल्स भी मैक्सिमाइजेशन हो जाए और जो हमारा टारगेट है वो भी हम अचीव कर पाएँ successfully. Objective of pricing strategy है हमारा सबसे पहले survival. In this days of services competitions and business interpret the firm must sets a price which would safeguard the welfare of firm. मतलब कि ऐसा तो हम प्राइस को सेट करें जिससे हमारी जो फर्म हो वो तो सेफ रहे, अगर हमें फ़ायदा नहीं हो रहा तो हमें नुकसान भी ना हो। तो इस टाइप का हम एक प्राइस को सेट करें जिससे हम अपनी जो फर्म है वो सर्वाइवल करती रहे, लॉन्ग टर्म तक चले। Rate of growth and sales maximization. A firm is face a price which assures maximum sales of the product. It is only then it can achieve growth. जो फर्म है वो एक फिक्स कर देती है प्राइस को जिससे उसको सेल्स ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स मैक्सिमाइजेशन हो, जितने ज़्यादा प्रोडक्ट वो सेल करेगी उतने ज़्यादा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन होगा और उतनी ही हमारी क्या होगी, अपने टारगेट को अचीव हम जल्दी से जल्दी कर पाएंगे। देन नेक्स्ट हमारा market share. The firms wants to secure a large share in the market means of following a suitable price policy. कि जो फर्म होती है वो सिक्योर करती है कि अपना जो मार्केट का शेयर है, लार्ज शेयर जो मार्केट है उसका मतलब कि अपना जो प्राइसिंग पॉलिसी है उससे अपना जो शेयर है वो सूटेबल रहे। ऐसा ना हो कि अपनी जो हम प्राइस ऐसा फिक्स कर दें कि हम लॉस में ही जाते जाए, अपना जो प्रॉफिट है या फिर इतना तो हो जितना हमने लगाया उतना तो हमें वापस मिले। Target rate on capital, a predetermined target rate of return on capital invested is also regarded as a long run pricing objective of a firm. इसके अंदर क्या बोला गया है, प्री डिटरमाइंड जो हमारा टारगेट रेट होता है रिटर्न ऑफ कैपिटल का, जितनी हमने इन्वेस्ट की, जैसे कि हम कभी कोई भी चीज़ इन्वेस्ट करते तो हम सबसे पहले ये सोचते हैं कि हमें रिटर्न कितना मिलेगा। हम एफडी करवाते तो हम सबसे पहले पूछते हैं ना कि आप कितने कितने परसेंट पे आप एफडी कर रहे हो, कितना हमें आप ब्याज दर दोगे। तो वही चीज़ इसके अंदर पूछी गई, target rate on return capital. हम अपनी जो रिटर्न कैपिटल है उसके ऊपर हम टारगेट सेट करके चलते हैं कि हमने जितनी कैपिटल इन्वेस्ट की उतना हमें वापस मिलना चाहिए। हम उसी टाइप का जो प्राइस है वो फिक्स करें। Making money, some firms want to use the social positions in the industries by selling the products at premium at a Make quick profit such as as possible. कुछ फर्म ऐसी होती हैं जो मतलब इस टाइप का प्राइस फिक्स करती हैं कि जितना ज़्यादा वो पॉसिबिलिटी है, जितना ज़्यादा वो प्राइस अर्न कर सकें, जितना ज़्यादा वो प्रॉफिट अर्न कर सके, उतना ज़्यादा वो प्रॉफिट अर्न करते हैं जल्दी से जल्दी। मतलब ये नहीं होता कहीं कि मुझे जल्द से जल्द प्रॉफिट अर्न करना है। नेक्स्ट हमारा क्या स्ट्रेटजीज होंगी एक नए प्रोडक्ट के लिए। Pricing strategy for a new product. A new product on the other hand may means the introduction of entire a new product which is not for introduce in the market. New product का मतलब क्या होता है, जो मार्केट के अंदर इंट्रोड्यूस नहीं किया गया हो और उसको हम इंट्रोड्यूस करते हैं। इसकी डेफिनेशन क्या होगी? According to N C Joshi, a product is a new when it is functionally dissimilar from anything available in the market. मतलब वो किसी भी प्रोडक्ट के सिमिलर ना हो और कोई भी उस टाइप का प्रोडक्ट मार्केट के अंदर ना आया हो और उस प्रोडक्ट को हम मार्केट के अंदर लेके आते हैं, उसको बोलते हैं हम न्यू प्रोडक्ट। कोई भी नया प्रोडक्ट हम मार्केट के अंदर लेके आते हैं तो वो किसी के भी सिमिलर नहीं होना चाहिए और वो उसी को हम क्या बोलेंगे, नया प्रोडक्ट जो किसी भी के भी सिमिलर ना हो, जो मार्केट के अंदर अवेलेबल ना हो। If the new product is with the high distances among the existing products, then the fixations of the price should be based on the demand, market target and promotional strategies. अगर आपका जो नया प्रोडक्ट है वो डिस्टेंसिव है एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट से, मतलब अलग है, तो आपका उसका प्राइस भी बेस्ड होगा किसके ऊपर बेस्ड होगा, उसकी डिमांड के ऊपर, उसकी मार्केट का टारगेट क्या है और जो आपकी प्रमोशनल एक्टिविटीज़ हैं, जो प्रमोशनल आप स्ट्रेटजीज कर रहे हो, जैसे कि एडवर्टाइजमेंट कर रहे हो, आप पेपर के अंदर ऐड दे रहे हो, जो भी चीज़ें होती हैं वो सब चीज़ें वो उसके ऊपर आपके नए प्रोडक्ट का प्राइस डिपेंड करेगा। In the case of pioneer products, the estimation of demand is very difficult. The estimation of demand for such products will be studied as the follows. Pioneer product का मतलब होता है जो प्राथमिक प्रोडक्ट होते हैं, मतलब जो कभी आए ना हो, हमने न्यू लॉन्च जो प्रोडक्ट किया है, जो मतलब कभी हमने देखा ही ना हो और उस प्रोडक्ट को हम मार्केट के अंदर लेके आते हैं, तो वो हम किस तरीके से उसको स्टडी करेंगे, उसकी डिमांड को। Whether the new product is accepted by the consumer, जो हमारा न्यू प्रोडक्ट है वो कस्टमर्स उसको एक्सपेक्ट करेंगे या एक्सपेक्टेड एक्सेप्टेबल होगा या नहीं होगा। At what price this is acceptable, किस प्राइस के ऊपर वो उसको एक्सेप्ट करेंगे। And if there or four price are fixed, what will be the volume of sales at each price. हम थ्री और फोर हमने प्राइस फिक्स किए हैं तो किस वॉल्यूम के ऊपर हम उस पर उसको सेल करेंगे। And what will be the reaction of the manufacture of the substitutes, जो मैन्युफैक्चर और सब्सटीट्यूट्स हैं उनका क्या रिएक्शन होगा एक नए प्रोडक्ट को लेके आने में। एंड देन हमारा product testing. First of all हम प्रोडक्ट टेस्टिंग करेंगे। Product testing refers to the various method which are employed to assess the expectations of the consumer. Product testing के अंदर हम ये देखते हैं कि कंज्यूमर क्या चाहता है, उसकी एक्सपेक्टेशंस क्या है, उसके अकॉर्डिंगली हम प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करते हैं। कोई भी नया प्रोडक्ट जब हम लेके आते हैं।
Test making according to S L Rao, test marketing does not eliminate risk, it only improve knowledge and reduce the change of expensive mistakes. जो टेस्ट मार्केटिंग होती है वो हमें रिस्क को एलिमिनेट नहीं करती है, वो सिर्फ हमें ये बताती है कि हम अपनी नॉलेज को किस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हैं और किस तरीके से अपनी मिस्टेक्स को कम कर सकते हैं काम करने के अंदर। For entry new products unknown to the market the following two types pricing strategies are personally use. जब हम कोई भी नया प्रोडक्ट मार्केट के अंदर लेके आते हैं तो हम पार्टिसिपेटली दो स्ट्रेटजीज को यूज़ करते हैं। सबसे पहले है sinking price policy. When an entirely new product is introduced, the firm may set the price at relatively higher level. जो फर्म है, जब हम कोई भी नया प्रोडक्ट लेके आते हैं तो वो अपने हायर लेवल के ऊपर उसके प्राइस को फिक्स करती है। It takes the advantages of consumers who are willing to pay the higher price in the order to be the first users of the new product. मतलब ये वो ये नहीं सोचते कि चलो हम यूज़ करके देखते हैं नया प्रोडक्ट आया है, तो वो पहले ही हाई प्राइस के ऊपर उसको फिक्स करके देखती है। सबसे पहले वो हाई प्राइस के ऊपर उसको फिक्स करेगी स्ट्रेटजीज के अंदर, और वो ये सोचेगी जो मतलब कई लोग ऐसे होते हैं जो नया नया चीज़ों को यूज़ करना पसंद करते हैं, नई नई चीज़ों को यूज़ करना पसंद करते हैं, तो उस टाइम पे वो हाई प्राइस के ऊपर भी उस चीज़ को ख़रीदेंगे और नए नए प्रोडक्ट्स को लेके आएगी वो फर्म एंड उसको हाई प्राइस के ऊपर लेके आएगी। Firm thus will skim the cream of the market. तो वो क्रीम तो निकल आएगी, हाई प्राइस के ऊपर उसने फिक्स किया, और जो अमीर लोग होंगे, जो अपर क्लास लोग होंगे, वो उन चीज़ों को ख़रीद लेंगे। जैसे कि हमारा आईफोन है, आईफोन क्या करता है, उसका हाई प्राइस होता है और वो क्या करता है, क्रीम को ले लेता है। And this must be done because the new products may soon be imitated by the other firms and the number of buyers offering of the buy it है high price may go on diminishing. It is for the reason that this price is called price sinking. इसी वजह से उसको प्राइस सिंकिंग बोला जाता है। जब आप हायर प्राइस के ऊपर उसको ऑफर करते हैं हाई प्राइस, एंड वो फिर डिमिनिशिंग होना स्टार्ट हो जाता है कि मतलब ऊपर ऊपर की क्रीम ने तो ले लिया उसको, बट जो मिडिल क्लास लोग हैं, जो लोअर क्लास लोग हैं, वो तो उस चीज़ को परचेज नहीं कर सकते। अब आईफोन जो है वो हर किसी के पास तो नहीं होता, तो वही चीज़ इसके अंदर बोली गई है कि ज़रूरी नहीं है, वो फिर डिमिनिशिंग होनी स्टार्ट हो जाती है, उसकी जो प्रोडक्ट की आपकी डिमांड है वो कम होनी स्टार्ट हो जाती है। है Penetration pricing policy. The policy requires fixing a lower until price designed to the penetrate the market and quickly as possible indicate the maximum the profit is long run. Therefore, the firm using the penetration price policy set the low price of the product and in the intellectual stage as the product catch the market prices gradually raised up. इसके अंदर क्या बोला गया कि वो पहले लो प्राइस को फिक्स करते हैं, देन जब मार्केट के अंदर उसकी मतलब ये नहीं हो जाता कि मार्केट के अंदर उसकी डिमांड बढ़ रही है, मार्केट के अंदर डिमांड बढ़ रही है, उस टाइम पे उस चीज़ के प्राइस को हाई कर दिया जाता है। जैसा कि जियो वालों ने किया था, सबसे पहले आपको मुफ्त में नेट दिया, जब आप उस चीज़ के आदी हो गए तो वो नेट बंद कर दिया और बंद करने के बाद अब उसके प्राइस बहुत ज़्यादा है, उसका रिचार्ज बहुत ज़्यादा है, तो वो स्ट्रेटजी उन्होंने यूज़ की थी। तो वही चीज़ इसके अंदर बोला गया है। The choose between the two price policy depend on the rate of market growth. जो चूज़ है हमारा वो दो प्राइस पॉलिसी किसके ऊपर डिपेंड होती है, rate of the market growth, market की आपकी कितनी ग्रोथ हो रही है, the rate of the erosion of the distinctiveness and the cost structure of the producer, कि उसने प्रोड्यूसर ने कितनी कॉस्ट उसके अंदर लगाई है, वो सब चीज़ें आपके प्राइस की पॉलिसीज़ के ऊपर डिपेंड होती हैं। लास्ट हमारा टॉपिक है pricing strategy in public utility services. The term public utility services refers to services provided by the railway, water supply, electricity, telephone and post and telegraphs, cooking gas supplies, जो हमें पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज हमें जो प्रोवाइड करवाई जाती हैं। The nature of public utility services can be studied as follows. They are monopolistic in nature. Monopoly are the created by the act of government and competition is prevented by the few avoid wastage. मतलब आप वेस्टेज को अवॉइड करके और ये गवर्नमेंट के द्वारा क्रिएट की जाते हैं। लार्ज स्केल ऑपरेशंस होते हैं ये। Public utility service are nationwide in the character. They operates on a large scale which is twin enables the company to devise internal external economy. Public utility एक सर्विसेज होती हैं जो नेशन वाइड होती हैं, मतलब जो गैस सर्विसेज हैं, इलेक्ट्रॉनिक है, वो सब नेशन मतलब हर एक इंसान को प्रोवाइड करवाई जाती हैं। लार्ज स्केल पे ऑपरेशंस होते हैं कंपनी के एंड इंटरनल एक्सटर्नल सारी इकोनॉमी को ये कंट्रोल करते हैं। The demand is inelastic for the public utility services. If the price of these services are increase by limiting the supplies it result in the exploitation of the consumer. अगर, अगर आप उसकी डिमांड के अकॉर्डिंगली उसकी प्राइस को इंक्रीज़ करने लग जाओगे तो वो कंज्यूमर को एक्सप्लॉइट करेगा, क्योंकि भाई डिमांड तो उन चीज़ों की हर एक कंज्यूमर को होती है, तो उसके अकॉर्डिंगली आप उस चीज़ के प्राइस को इंक्रीज़ नहीं कर सकते हैं। दी एंड। हमारा जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो गया है अकॉर्डिंग टू मी। अगर फिर भी कोई टॉपिक रह गया है इनसे अलावा यूनिट फोर के अंदर तो आप लोग मुझे कमेंट में बता देना, और भी किसी यूनिट के अंदर रह गया है तो वो भी आप लोग कमेंट में मुझे बता देना। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो आप लोग को पता ही क्या करना है, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। कोई भी डाउट है तो वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको इन नोट्स की पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको भी जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। Thank you for watching my video.